हेलो फ्रेंट्स गुड़ मॉर्णिंग टौल अफ यू यू आर मोस्ट वैलकम ओन दा यूटूब चैनल ओफ यू क्लासिज आज आपका टोपिक है वर्ड्स ओफन कनिफ्यूजड हर एक्जाम में है ना कोसन पुछता है इसे रिलेटिट है वर्ड्स ओफन कनिफ्यूजड इन्हें बोलते हैं जिनकी बुल ले इन्हें यू पर नशेशन तो क्या है बोलिये भी निनी भी इदिफरेंट है Spelling भी different है, many भी different है But है न, pronunciation same है वो होता है, words often confused तो देखिए, आज का first question है oral HSC में question आथा ये Oral है जो, O-R-A-L It means है न, ये जो oral है मोखिक होता है, मोखिक Verbal कह लिजी आप इसको ये जो oral है न, it means verbal है Clear है सभी को ये होता है, मोखिक आप देखिए students, exam में बहुत बार question पूछता है Oral का antonium क्या है बहुत बार question पूछता है antonium synonium से, ये इसका antonium रहेगा एक होता है oral test एक होता है written test Clear है सभी को एक होता है oral, एक होता है written test ठीक है न, ये इसका antonium है ये इसका synonium से है अब देखिए ये भी oral है ये भी oral है ये भी oral है ये भी oral है जो इसका है ना pronunciation है वो same है लेकिन ये question पूछता एक्जाम में बहुत बार A-U-R-A-L It means related to ear Write down कर ले Related to ear कान से सम्मंदित ये जो oral है ना जो अपना कान है करन बोलते हैं इसको Related to ear कान से सम्मंदित One word भी पूछ सकता आप से Related to ear क्या आएगा A-U-R-A-L अगर आप से पूछता है written का same word oral ये आएगा oral clear है सभी को So they are called confusing words Next question देखिए क्या है Access है पहले वाला access होता है approach पहले वाला जो access है वो होता है approach ये नहीं बोलते है I have no access to the CM I have no access to the CM मेरी है na CM तब कोई approach नहीं है कोई पहुच नहीं है clear है सभी को access होती है approach It means approach का ये ये access और जो second access है It means over abundance अधिकता होती है over abundance exam में आपके synonyms आएंगे antonyums आएंगे one word आएंगे spelling test आएगा चाहे कुछ भी पुछे आप से आप ready रहें देखिए access है It means over abundance अधिकता कहली जिये एक word देखिए इसके लिए surplus word है इसके लिए ये word तो common सा word है surplus अब एक word देखिए surfit word है इसके लिए surfit clear है सभी को ये जो word है ना access word है It means अधिकता होती है कोई भी चीज है उसकी अधिकता surplus कहली जिये surfit कहली जिये over abundance कहली जिये कोई भी चीज है ना उसकी अधिकता परचूरता कहली जिये next question देखिए क्या है question number 3 है जो पीछे HSC के examना आथा appositive word है जो It means अधिकता है और dear students आपको है हर word की parts of speech बता हो dear students आपको है हर word की parts of speech बता हो vocab का फाइदा तभी है जब आपको हर word की parts of speech बता है ये verb है ये noun है ये adverb है ये adjective है ये जो है न एपोजिट है ये adjective है इट मीन से न ये होता है suitable suitable उपियुक्त बोल लीजिए आप इसको हिंदी में उपियुक्त अब एक word देखिए इसके लिए appropriate बहुत बार spelling पूछता है appropriate ये सारे words है न एपोजिट के लिए है suitable के लिजिए appropriate के लिजिए ये आप इसको ये होता है opposite इट मीन से उपियुक्त के लिजिए जैसे बोलते नहीं है कहानी का उपियुक्त क्या दें सिर्शक दें suitable title दें ये जो एपोजिट है suitable होता है appropriate होता है SSC में LDC कलर्ग है UDC कलर्ग है बहुत बहुत बार spelling आजोगी पहले appropriate की spelling क्या है parts of speech क्या है इसका adjective है आपको है न हर word का parts of speech बताओ जैसे ये word है कोई भी word है कोई आपसे पूछता है इसकी parts of speech क्या है next question देखिए opposite है ये होता है inference of inference of जैसे है न student है जैसे students है और क्या है teacher है क्या होते है एक दुसरे के विपरीत होते है आमने सामने inference of ये opposite है inference of के सामने जैसे है न student और क्या teacher आमने सामने होते है it means ये होता है next word देखिए क्या है जो है न fourth pair है वो देखिए क्या है, advice है, dear students, इस तरह के बहुत सारे words हैं, जहां भी आये, c आये, जैसे दो word है, advice और advice, c वाला noun होता है, it means salah, यह noun है, इस word की है na, parts of speech noun है, और यह word है, s वाला, इसकी parts of speech web है, dear students, बहुत प्यारा question है यह, बहुत बार question को उस्तक जाम में यह, advice है जैसे, जैसे practice है, जैसे professy है, बहुत सारे words है इस तरह के, practice makes a man perfect, practice आएगा, c वाला, अगर मैं बोलता हूँ, practice करनी चाहिए, पी आरे, सी टी आई, सी, वाब आएगी, c वाला क्या होगा, ना उनों का, s वाला क्या होगी, वाब होगी clear है, advice means salah होती है, it's, advice means salah देना, advice यूज कीजिए, advice यह noun है, clear है सभी को, यह देखिए, for example देखिए, see gave me, इस तरह से आप से question पूछेगा, see gave me a piece of, sentence को complete कीजिए, see gave me a piece of, आप ये बरोगे समय, see gave me a piece of advice, उसने मुझे दी, क्या दी, sellा दी, dear students देखिए, क्या है, give वाब है आपकी, give आपकी वाब है, यहाँ जो advice फिलब करोगे, यह आपका noun होगा, clear है, यानि के यहाँ जो है ना, जगह है जो, वो noun के लिए suitable है, नेकी वाब के लिए, clear है सभी को, यहाँ noun फिलब करोगे, advice आएगा, यह नहीं आएगा, c वाला noun होता है, s वाला verb होती है, बहुत सारे words हैं इस तरह के, next pair देखिए क्या है, next जो pair है, adopt word है, क्या word है, adopt, it means go दिलेना होता है, go दिलेना के लिएजी है, अपनाना के लिएजी है, देखिए, one word पूछ सकता आपसे, यह question आपसे one word में पूछ सकता है, to take another side legally, कानोनी रूप से ना, दूसरे के बच्चे को लेना, यानि के गोद लेना, adopt आएगा, गोद लेना, clear है सभी को, adopt means गोद लेना, it means ये भी है students, हिंदी भी आपको पताओ, अगर आपकी ये ना, bilingual हो, हिंदी भी और English भी, तो और भी अच्छा है, अपनाना सोरी, अपनाना, ये जो adopt है, अपनाना भी है, जैसे आपसे, होई सम, सोल नहीं हो रहा है, आपने गल्थ मेथड क्या किया, adopt किया, आपने गल्थ मेथड क्या क्या, adopt किया, यही adopt आएगा, it means अपनाना भी है, it means गोद लेना भी है, clear है सभी को, अब दुसरा word देखिए क्या है, यह question बहुत बार पुछता है, adapt, जैसे अरजून था, क्या था adapt, adapt की parts of speech adjective रहेगी students, और जो adopt है, यह वब रहेगी, अपनाना भी वब है, गोद लेना भी वब है, clear है सभी को, जो ना पहले वाला adopt है, यह वब है, और जो second वड़ा adapt है, यह adjective है, it means निपून कहें लीजिये, देखिए, proficient, dear students, आपकी vocab अच्छी हो, आप ना अकेले grammar के बल पर, कोई भी exam crack नहीं कर पाओगे, ना अकेले grammar के बल पर, ना अकेले vocab के बल पर, आपके दोनों portion सही हो, आपका ना grammatical portion है, वो कैब का जो portion है, दोनों ही सही हो, आप, दोनों पर अच्छी कमांड हो आपकी, यह जो adapt है, it means proficient, निपून का एलिजी, आप इसको हिंदी में, निपून, जैसे है ना, अरजुन क्या था, एक निपून दनुशदारी था, निपून, अब एक word देखिए इसके लिए, बहुत सारे words हैं इसके लिए, देखिए क्या word है, dextras word है इसके लिए, dear students, last year HSC में spelling पूछी गई थी, dextras की spelling क्या है, dextras की spelling क्या है, dear students, एक और देखिए, जिस word के last में क्या लग रहा हो, OUS, जिस word के last में suffix लग रहा हो, OUS, वो word adjective होता है, सभी को पता है ना, जिस word के last में क्या लग रहा हो, OUS, ये जो adapt है, proficient है, dextras है, इसको आप ये भी कह सकते हैं, देखिए, एक word है इसके लिए, deft, d-e-f-t, ये भी adjective है, निपून के लिए ये आप इसको, एक word और देखिए इसके लिए, बहुत सारे words है, वो कैब, बढ़ाते रहें अपनी, adroit word है इसके लिए, adroit, सारे word इसके लिए, adapt के लिए, ये आपका adjective है, proficient है, dextras है, deft है, adroit है, सबका meaning, निपून है, निपून, clear है, last word देखिए, adapt है जो, ये question, s3 में आ चुका पहले, ssc में question आ चुका ये, देखिए कैसे, ये adapt लिए, अपनाना, अनुकूल होना, ये नहीं बोलते हैं, हमें adapt कर लेना चाहिए, according to the atmosphere, किसका coding, atmosphere का coding, example देखिए इसका, बहुत ही अच्छा question है, ये ही example पूछता एक्जाम में बहुत बार, देखिए, we should, ourselves, according to the atmosphere, atmosphere की spelling क्या है, a-t-m-o-s-p-h-e-r-e, we should, ourselves, according to the atmosphere, इस तरह से आपको word देगा, वो, इसमें fill up करें, तो यहां आप है न, fill up करोगे, यही fill up करोगे, adapt आएगा, clear है सरीको, इस तरह से question आता ये, we should, adapt ourselves, according to the atmosphere, हमें है न, atmosphere के according, अपने आपको डाल लेना चाहिए, clear है न, adapt आएगा, A-D-A-P-T, यह adapt है निपूनवारा, यह adapt है गोद लेना, गोद लेना कहलीजिए, अपनाना कहलीजिए, clear है सरीको, यह जो adapt है, it is a verb, यह adapt है, it is also a verb, यह जो adapt है, it is an adjective, हर वर्ड की parts of speech पताओ आपको, dear students, अगर आप follow करोगे मेरा, आप कभी भी है न, parts of speech में कभी भी आप पिछड़ोगे नहीं, parts of speech आपकी tips पे होंगी, finger tips पे, next word देखिए क्या है, next word देखिए क्या है, appraise word है, appraise का में देखिए students, यहां कर रहा हूँ मैं, appraise है जो, it means to assess, किसी को आंकलन करना कहलीजिए, आंकलन करना कहलीजिए, to assess, AWS, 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 एक word देखिए इसके लिए, evaluate, evaluate, जैसे आपके हैं, assessment के marks लगते हैं, जैसे आप school में पढ़ते हो, college में पढ़ते हो, आपके हैं, assessment के marks जुडते हैं, assess, assess means किसी को appraise करना, appraise करना, it means किसी का आंकलन करना, किसी का evaluate करना, clear हैं सरीको, exam में आप से पूछ सकता, synonym क्या आएगा, evaluate आएगा, assess आएगा, dear students, ये question, SSC में पूछ, पहले आथा question ये, appraise है, it means inform करना, inform करना, clear हैं सरीको, जो है न, appraise है, it means to inform, किसी को सूचना देना, किसी को सूचित करना, बहुत अच्छा question है, दोनों ही वर्ड, exam में पूछ जा जुके हैं, appraise का meaning क्या है, evaluate करना, to assess, आकलन करना, ये वर्ड है, appraise, it means होता है, to inform, किसी को सूचना देना का एलिज दिये, clear है, next आलिए, आगे, next word है, beside, ये question कितनी बार पूछता, exam में देखिए, क्या है, beside का meaning ये होता है, by the side of, जो है न, beside है, it means by the side of, bugle में, जैसे दुला दुलन बैठते हैं, side by side, bugle में, मान लीजिए, sentence बोलता हूँ, he came in, he came in, and sat beside me, वह अंदर आया, और बैठ गया, मेरे बगल में, मेरे side में बैठ गया वो, दुला दुलन कैसे बैठते हैं, side by side, एक दुसरे के बगल में, एक दुसरे करीब, by the side of, beside आएगा, ये question बहुत अच्छा है, besides होता है, देखी क्या होता है, ये question बूछता है, exam में बहुत बार, apart from, dear students, ये जो words है, note करते रहें, आप इसको notebook में, क्या word है, besides, difference देखे क्या है, ये besides है, it means apart from, के अलावा, के बावजूद, के अलावा, example देखिए, example से आपका clear होगा, doubt है जो, देखिए, I know Hindi, I know Hindi, dash English, इस तरह से आप से question करेगा वो, I know Hindi, मैं हिंदी जानता हूँ, dash English, English के अलावा, English के अलावा, it means apart from, it means besides, besides fill up कीजिए, clear है, sentence की हिंदी बनावगे, I know Hindi, मैं हिंदी जानता हूँ, besides, क्या, English, English के अलावा, इंगलिस के अलावा, ठीक है न, apart from, सेंसारी, apart from की, besides fill up कीजिए, besides, by the side of, example दे दिया, he came in and sat beside me, dear students, besides वारा concept बहुत अच्छा है, अगर मैं बोलता हूँ, I have a car, I have a car, besides a bike, मेरे पास एक कार है, बाइक के लावा, मेरे पास एक कार है, बाइक के लावा, it means car भी है, बाइक भी है, के लावा, besides आएगा, clear है, आगे चलिए, next जो पेर है, पता क्या है, जो इनका pronunciation है, वो लबग सेम है, बाट इनका meaning अलग है, क्या वाट है बूलिए, illusion, यह जो illusion है, it means reference होती है, reference, यह नहीं बोलते हैं, आप किसकी reference में हो, आपने यहाँ admission लिया है, किसकी reference में आया हो आप, यह जो illusion है, it means reference होती है, बहुत ही अच्छा question है students, और यह question तो, last year at SSC में सेम आथा देखी कैसे, illusion, students देखी क्या होता है, illusion, illusion होता है, deception, दोखा कैलीज यह, बरम कैलीज यह, दोखा कैलीज यह, आप इसको, आपने word सुना है, deceive, deceive की spelling क्या students, यह word deceive से बनाया, देखिए, deceive की spelling बहुत बार पूछता exam में, deceive की spelling क्या है, clear है, आप से है ना, parts of speech पूछता है, deceive की parts of speech बाबरेगी, deception noun है, it means to cheat, दोखा देना, it means दोखा, दोखा देना क्रिया है, दोखा संग्या है, करिये है सभी को, यह जो illusion है, question देखिए कैसे आथा, बहुत ही अच्छा question है, देखिए, इस तरह से आप से question करेगा, the whole world is an, sentence को complete कीजिए, तो आप complete करोगे, इसको यहाँ फिलब कीजिए, the whole world is an illusion, पूरी दुनिया है, पूरा संसार है, क्या है बोलिए, बरम है, deception है, deception है, illusion है, illusion नहीं है, illusion है, clear है, आगे चलिए, next question देखिए क्या है, next question है, bridal, यह जो question है, bridal है, dear students, आप से question कर जाता है, part of speech क्या है, यह जो bridal है, इसकी part of speech क्या है, noun है, clear है, headgear of a horse, headgear of a horse, जैसे ना, गोड़ा होता है, गोड़े को आप control करने के लिए, कि गए ना, लगाम लगाते हैं उसकी, लगाम कसते हैं उसकी, लगाम होता है, यह जो bridal है, लगाम मीनिंग है इसका, headgear of a horse headgear of a horse गोड़े की लगाम होती है bridal और ये वर्ड आपको पताई है ये जो bride से समंदित है देखिए ये वर्ड है ना इससे match करेगा इससे bride से bride दुलहन होती है दुलहन bridal है दुलहन से समंदित देखिए connected क्या connected with a bride with a bride ये इसकी statement रहेगी connected with a bride ये answer आएगा इसका bridal clear है दुलहन से समंदित है तो bridal ये आएगा b-r-i-d-e-l अगर है लगाम गोडे की लगाम है bridal कुण सा bridal आएगा b-r-i-d-l-e dear students be alert alert रहें आप चोकन नहीं रहें आप spelling कोण सी सही है कोण सी आएगी meaning क्या है उसका किस sense में meaning है उसका ये जो bridal है head gear of a horse ये जो bridal है bride के लिए है दुलहन से समंदित clear है bride groom दुला होता है bridal sorry bride दुलन होती है bridal दुलहन से समंदित अगर इसकी parts of speech पूशता आप से parts of speech इसकी adjective है dear students अगर है ना bride की parts of speech पूशता है noun है bride की parts of speech क्या बोलिए noun है bridal की parts of speech क्या बोलिए adjective है clear है सरी को आगे चलिए next फिर देखी क्या है ये है canon it means कहली जिए law कहली जिए canon कहली जिए ये जो canon है ये canon के लिए है canon जैसे फिलम ये अंदा कानून ये canon के लिए है अब ये देखिए या आप इसको ये कहली जिए rule and regulation क्या कहली जिए rule and regulation अब देखना canon है जो ये question आता last year HSC में बहुत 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 बहुता है canon it means लिखे top होता है top एक बहुत बड़ी gun होती है a big gun ठीक है ना एक बहुत बड़ी gun होती है जो ठीक है ना जैसे आपके ये ये निए top होती है जो जो wheel के उपर खड़ी होती है पईयों के उपर खड़ी होती है उसे बोलते है यह यह जो कैनन है तोप के लिए वर्ड है यह एक्जाम में कुर्शन आगा अकबर यूजड अकबर यूजड कैनन इन दा फस्ट बेटल ओफ पाणी पत ठीक है ना चोर चोरी बाबर था अकबर था जो भी था देखिए क्या है क्या यूजड की उसने कैनन यूजड की यह आएगा कैनन तोप है जो मान लिजिए अभी इंडिया के बीच और चाइना के बीच गर्मा गर्मी है अगर यूद होता है तो है ना तोप चलेंगी इसमें मान लिजिए तो कैनन यह आएगा कैनन C-A-N-N-O-N कानून के लिए य क्या है कि नेक्स्ट वड़गा के ड़नवेस यह वड़गा कैन वेस सुना आपना चैनवेस बैगा देखिए केर्द समय जैसे opposite स्थिखे औस कोचिंग पर आते हैं सब van PH सब्सक्राइब जैसे नहीं जैसे ट्रक है गोड़ सकारी लिखा होता है उसके उपर उसके उपर भी एक कपड़ा होता है एक मोटा कपड़ा होता है एक इरफ कलोथ उसे बोलते हैं canvas, c-a-n-v-a-s, single-s आएगा, dear students देखिए, एक और difference देखिए, ये canvas noun है, और ये canvas verb है, clear है, ये noun है, संग्या है, ये क्रिया है, ये ठीक है ना, verb है, ये canvas लिखिए, it means है ना, गुम गुम कर vote मांगना, जैसे, अभी मान लिजी, election है, election में है ना, घर-घर, door-to-door जाते हैं, vote मांगने के लिए, ये canvas आएगा, वैसे है ना, इसका जो परनसेशन है, गल्द करते हैं लोग, ये नी बोलते हैं, teachers आए हैं, convincing के लिए, convincing कोई word नहीं है, canvassing word होता है, canvassing, वैसे बोलते, mostly यही है, 99%, convincing ब परचार करना, it means vote मांगना, clear है, अगर पूशता है, rough cloth, canvas आएगा, c-a-n-v-a-s, इसमें double s कर दें, ये noun है, ये verb है, next question देखिए, next question most important है, देखिए, question आप से कैसे पूचेगा, mini बाद में करेंगे इसका, देखिए, you are my dash, sentence को fill up कीजिए, you are my dash, you are my confident, you are my confident, it means है न, जो word है, confident है, विश्वास पात्तर, विश्वास पात्तर, जिसके उपर आप विश्वास करते हैं, जैसे है न, 2016 में, students, 2016 में, note बंदी हुई थी, note बंदी हुई थी, उस बात का पता है न, कुछ ही लोगों को था बस, आपने जो PM है, नरेंदर मोदी जी, उनके सिवाए, दो confident, confident वो हता है, जो आपकी secrecy leak ना करे, मान लिजिए, मेरा कोई confident है, मेरा कोई ऐसा दोस्त है, जिसके पास मैं अपने, जिससे मैं अपने दुख सुख सेर करता हूँ, उसे बोलते है, confident, क्योंकि वो है न, मेरी secrecy leak निगरेगा, वो, you are my confident, ये confident आएगा, clear है, और ये जो confident है, it means sure कहें लिजिए, sure कहें लिजिए, certain कहें लिजिए, देखिए students ये अंतर है, ये जो confident है, it means sure है, certain है, मान लिजिए, मैं confident हूँ, कि मैं na CGL exam qualify करूँगा, correct करूँगा, students बोलते हैं, I am confident of, I am confident of qualifying the CGL exam, ठीक है न, ये confident आएगा, ठीक है न, विराट कोली is confident of winning the World Cup, जो विराट कोली है, वो confident है, World Cup जितने का, ठीक है न, ये confident आएगा, C-O-N-F-I-D-E-N-T, ये confident होता है, विश्वास पातर, जो है न, हमारी secrecy किसी को भी leak नहीं करता, उसे बोलते हैं, confident, clear है सभी को, next word देखिए, next word है, contagious, क्या question है contagious, लिखिए, it is, O-U-S दिया है, ये आपका adjective रहेगा, अगर पूछता है, contagious की parts of speech क्या है, आप बोलोगे sir, adjective है, dear students, HSC में, हर साल question पूछता है ये, parts of speech का question तो पूछता है आपसे, चाए हिंदी में पूछे, चाए इंगलिस में पूछे, आप कभी भी पीछे नाटे, क्या word है, contagious, लिखिए, it means क्या है, one word पूछता आप से, देखिए, a disease that separates by contact, touch के लिजिए, is called contagious, clear है, contagious होता है, ऐसी बिमारी, जो छूने से पहले, जैसे आज़कल COVID-19 है, it is also a contagious disease, clear है ना, it is also a contagious disease, जो COVID-19 है, वो भी एक संक्राम की बिमारी है, संक्रामन से पहलती है वो, so आप mass use कीजिए, ठीक ना, be alert, next question देखिए क्या है, next word है, sorry, next जो spelling है, वो मैंने गलत लिख दी, next word है, contiguous, क्या word है बोली है, contiguous, वो word है, contagious, यह word है, contiguous, it means है ना, देखिए, nearby place, nearby place, जैसे मान लीजिए, अमरेडी गाउं है जो, जीन्द के पास वाला गाउं है, ठीक है ना, वो है ना, contiguous village है, कोई आपसे पूछता है, जीन्द के सबसे पास वाला गाउं कुण सा है, जीन्द के ना, सबसे पास वाला, पास वाला कुण सा है, बोलिए, contiguous word आएगा, contiguous, अगर आपसे पूछता है, a disease that spreads by contact, ऐसी भीमारी जो छूने से फैलती है, तो आएगा बोलिए, contiguous, c-o-n-t-a-g-i-o-us, clear है ना, आगे चलिए, next question देखिए, क्या है, complain, dear students, बहुत सारे students है ना, इसी में पिछडते हैं, बहुत सारे students को पता ही नहीं है, complain में क्या अंतर है, नहीं पता आपको, देखिए, it is a verb, complain करना, सिकायत करना, clear है, लेकिन ये नाउन है, dear students, ये नाउन है, difference क्या इसमें, कुछ भी नहीं है, complain तो वब है, जिसे मैं बोलता हूँ, मैं आपकी complain करूँआ, ठीक है, मैं आपकी सिकायत करूँआ, सिकायत करना, वब है, किरिया, किरिया है, तो complain लिखिए, अगर टी लगा दिया, ये नाउन है, ये नाउन है, एक तो है सिकायत, और एक है, बुलिए, सिकायत करना, सिकायत तो ये है, सिकायत, सिकायत करना वो है, complain, करियर है, complain मीन सिकायत करना, complain, सिकायत, C-O-M-P-L-A-I-N नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड SSC CGL में कोशन आता ये, जो नेक्स्ट वर्ड है, SSC CGL में कोशन पुछागा आता ये, dear students, complacent वर्ड है, जो complacent, पता क्या था complacent, ये adjective पहली बात थो, पहली बात थो न, ये वर्ड है, जो आपका adjective है, complacent, ये होता है, self-satisfied, आतम संतूस्ट कहा लिजिए, आतम संतूस्ट, जो न, अपने आप से संतूस्ट हो, मान लिजिए मैं मेरी लाइब से, संतूस्ट हूँ, क् complacent, complacent होता है, self-satisfied, जो अपने आप से संतूस्ट हो, adjective है ये, नगी noun है ये, नगी verb है ये, नगी ये, adverb है, complacent, ये होता है, self-satisfied, clear है, satisfied कह लिजिए, self-satisfied कह लिजिए, next word देखें students, next जो word है, यही word पूस्ता एक्जाम में बहुत बार, it means होता है, obedient, आज्याकारी, जैसे, you are an obedient child, you are an obedient student, आप कैसी शत्तर हो, आप आज्याकारी शत्तर हो, ये जो word है, obedient के लिए आएगा, जो हमेशा ओबे करता हो, हर किसी की, जो हर किसी की ओबे करता है, complacent कहलाता है, spelling क्या है, complacent, complacent है, जो self-satisfied, ये जो है, it means obedient के लिए, बहुत प्यारा question है, students, ये जो question है, बहुत बार, पूस्ता एक्जाम में, next word देखिए, next word भी, estate में आथा ये last year, question, 2019 में question आथा ये, compliment, ये देखिए, compliment है, it means है न, पूर्ण कहें लिए, compliment, पूरक कहें लिए, पूरक, जैसे है न, complete से मनता है, compliment, ये निया आता है, subject compliment है, object compliment है, किसका compliment है, अब एक question देखिए, estate में question आथा ये, देखिए, देखिए, students, क्या है, he is a doctor, आर साइलेंट रहेगा, he is a doctor, ठीकर न, ये किसका compliment है, subject compliment है, इस तरह से, न, question पूछिलिया, सुने, subject compliment है, या object compliment है, ठीकर न, या object compliment है, या वब compliment है, तो देखिए, क्या है, he is a doctor, वह है एक doctor है, ठीकर न, तो देखिए, ये आपका he subject है, ये subject compliment है, आपका answer आएगा, subject compliment, ने की वब compliment, ने की object compliment, एस्टेट में, लगबग हर साल कोशन पूछता ही है, compliment, compliment होता है, जो ठीकर न, पूरी sense दे, complete sense दे, कोई वर्ड है न, complete sense दे, compliment, ये वर्ड आएगा, compliment, subject compliment, object compliment, next word देखिए क्या है, next word भी most important word है, ये जो word है, compliment है, जो, it means है न, ये word आएगा, compliment, admiration के लिए, तारीफ के लिए, admiration के लिए, आप इसको, appreciation के लिए, appreciation, ये जो compliment है, ठीकर न, तारीफ के लिए, जैसे मान लीजिए, किसी का बढ़ दे है, आप उससे compliment करोगे, ठीकर न, compliment करोगा, आप उसको, कोई gold medal जीत के आया है, आप उसको compliment करोगे, आप उसकी तारीफ करोगे, ठीकर न, compliment, next word है जो, वो भी बहुत ही अच्छा question है, देखिए, word सारे ही important students, वो कैब तो है न, ऐसा topic है, जो आपका life है, पूरी life भी पूरा नहीं होगा, पूरी life भी, क्या word है बोलिए, discreet है, क्या word है बोलिए, discreet, क्या question है, it means है न, बुद्धी मान होता है, adjective है यह, पार्ट सोप स्पीछ पूछ से आपसे, adjective है, discreet होता है, wise, चानक क्या था, क्या था, बड़ा, बुद्धी मान था, it means कहली जीए, prudent, it means कहली जीए, astute, dear students, एक words के, बहुत सारे words बताव आपको, एक word के लिए, बहुत सारे words आने चाहिए, आपको, एक word से काम नहीं चलेगा, अगर आपका target है, SSC, या banking, एक word से आपका काम नहीं चलेगा, बिल्कुल भी, क्या word बोलिए, wise है, prudent है, astute है, ठीक है, ना, सारे words discreet के लिए है, यह होता है, बुद्धी मान, बुद्धी मान के लिए जीए, अब एक word देखिए क्या है, prudent की parts of speech क्या बोलिए, adjective है, कोई आ के नाम से, है ना, prudence, it is an abstract noun, यह noun है, कोई आप से पूचता है, prudent को convert कीजिए, noun में क्या बनाओगे, prudence, क्या बनाओगे, prudence, और वैसे भी है ना, एक तुका है, देखिए क्या है, जिस word के last में क्या लग रहा हो, ence, जिस word के last में क्या लग रहा हो, ence, वो सारे words नाउ नाउन होते हैं, students, जिस word के last में क्या लग रहा हो, ence, और क्या लग रहा हो, ence, सारे words नाउन होते हैं, students, जिस word के last में OUS लग रहा हो, क्या लग रहा हो, OUS, वो adjective होते हैं, आपकी parts of speech कभी गल्त ना हो, clear है, discrete है, यह बुद्धी मान के लिए है, wise के लिए है, चनके के separate, it means to separate, separate की spelling, H-S-E-C में पुची गई थी, separate की spelling क्या है, S-E-P-A-R-A-T-E, कोई आप से पूचता है, separate से noun बनाईए, separate से noun बनाईए, कोई आप से question करता है, separate से noun बनाईए, तो बना दीजिए, separation, clear है न, dear students, आपकी parts of speech बहुत यच्छी हो, separate है, verb है, separation noun है, discrete means separate करना, अब एक और देखिए, एक word इसके लिए भी है, वो कैब आपकी अच्छी हो, we know, we know है, जैसे आप है न, गेहू है, अनाज है, गेहू को आप इस तरह है न, ladies देखिए आपने, गेहू साप करती है, वो, उसके अंदर से भूसा है, वो निकालती है, we know word है, इसके ल इसके लिए, बहुत सारे word से इसके लिए, next word देखिए क्या है, आपको ये पताओ, discrete है न, जो बुद्धिवान के लिए कुन साएगा, और जो separate करने के लिए कुन साएगा, बस spelling क्या रहेगी उसकी, बोलने में से मैं दोनो, अब ये last word देखिए क्या है, disease, it means है न, बिमारी होती है, element के लिए, element, it means illness के लिए, illness, clear है, बिमारी होती है, element, जैसे cancer की बिमारी है, cancer is a fatal disease, अगर आप से question पूछता है, cancer is a fatal, dance, dance में ये फिलप कर दो, disease, cancer एक बैंकर बिमारी है, गातर बिमारी है, अब last word देखिए क्या है, this is, this is, it is a noun, वो भी noun था, ये भी noun है, this is, it means demise, साइद आपको पता है, death, मृत्य होती है, ये, ये सारे इसके वो रहने, synonyms, last word है क्या बोलिए, this is word है, d-e-c-e-a-s-e, this is होती है, death कहले जिए, demise कहले जिए, आज के लिए इतना ही भी, वीडियो अगर आपको पसंद आयो, तो like जुरू करें भी, channel को subscribe करें,